हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट एनवायरमेंटल स्टडीज़ के वीक नंबर 26 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है lesson number 18, no place for us. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, why do people come in cities from the village? लोग गांव से शहरों में क्यों आते हैं? तो बच्चों आंसर है, people from the village come to the city due to poverty. लोग गांव से सिटी में धन की कमी के कारण and the desire of earning money और धन कमाने की इच्छा से आते हैं। As they would not be able to fulfil the needs of their family, जैसा कि वे अपने परिवार की जो आवश्यकताएं हैं उन्हें पूरा नहीं कर पाते होंगे। अब यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन नंबर टू है, fill in the blanks with suitable words. यहाँ पर बच्चों सही वर्ड से ब्लैंक्स को फिल करना है। Agricultural activities are seen generally in village और सिटीज। कृषि से संबंधित गतिविधियां गांव में देखी जाती हैं या फिर शहरों में? तो कहाँ देखी जाती हैं? विलेजेस में। तो यहाँ लिखेंगे villages. Fisheries comes under activities. बच्चे जो फिशरीज it means मत्स्य पालन है वो किसके अंतर्गत आता है? एग्रीकल्चर या फिर वेविंग। तो ये बच्चों एग्रीकल्चर के अंडर में आता है। यहाँ लिखेंगे agricultural activities. We can listen the sound of birds in village और मैक्सिमम और मिनिमम। हम बर्ड्स की आवाज़ को विलेज में अधिक मात्रा में सुनते हैं या फिर कम मात्रा में? तो बच्चों अधिक में सुनते हैं या लिखेंगे मैक्सिमम। अब है question number three, pick out the correct answer. यहाँ पर आपको सही आंसर बताना है। क्वेश्चन है, why do people generally migrate from one place to another place? लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों चले जाते हैं, क्यों बस जाते हैं? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है एम्प्लॉयमेंट के कारण, एम्यूजमेंट या फिर बोथ। एम्यूजमेंट कहते हैं मनोरंजन, एम्प्लॉयमेंट कहते हैं रोजगार। तो किसके कारण जाते हैं? बोथ। इट मीन्स आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, वे दोनों के कारण ही माइग्रेट हो जाते हैं। इट मीन्स एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाते हैं। नेक्स्ट है, in which factory Siddaiah use to do the work. किस फैक्ट्री में सिडिया वर्क करता था? तो बच्चे यहाँ पर ऑप्शन है फिश फैक्ट्री, ऑयल फैक्ट्री या फिर डिड नॉट वर्क. वह कार्य ही नहीं करता था, या ऑयल फैक्ट्री तेल के कारखाने में कार्य करता था, या मछली के कारखाने में। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट है, the new place of Jatra's family was very. Jatra के परिवार के लिए नया स्थान कैसा था? कंफर्टेबल, अनकंफर्टेबल या फिर कांट से, कह नहीं सकते। तो बच्चों आंसर है अनकंफर्टेबल था। इट मीन्स वे वहां पर असुविधाजनक। बच्चों क्वेश्चन है, why do we build dam on the rivers. बच्चों यहाँ पर ब्रिज को कट करके आप डैम लिखेंगे कि हम नदियों पर बांध क्यों बनाते हैं। यदि बच्चों आप यहाँ पर ब्रिज करेंगे कि हम नदियों पर ब्रिज क्यों बनाते हैं, तो बच्चों इसके पॉइंट्स केवल ये हैं कि हम रिवर पर जो ब्रिज बनाते हैं उसे क्यों बनाते हैं, शॉर्ट इन the way, short करने के लिए, घूम कर ना जाएं और हम पुल से चले जाएं और क्रॉस द रिवर, रिवर को पार करने के लिए। अब बच्चों इसका आंसर है कि हम डैम क्यों बनाते हैं नदियों पर। Dams on rivers are built to fulfil facilities like flood control, water supply, hydroelectric power, waste management etcetera. नदियों पर बांध बाढ़ को रोकने के लिए, वाटर सप्लाई के लिए, पानी से बिजली बनाने के लिए और वेस्ट मैनेजमेंट के लिए बनाते हैं। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव है, observe the given picture carefully. दी गई पिक्चर को ध्यान से देखिए एंड राइट और tell your view about the picture, और इस पिक्चर के बारे में अपने व्यू बताइए या फिर लिखिए। तो बच्चों आप इस पिक्चर में देख सकते हैं यहाँ पर जो गांव वाले हैं ये सेलिब्रेशन कर रहे हैं। In this picture the village people and women are celebrating the festival. इस पिक्चर में गांव के लोग और महिलाएं त्योहार को सेलिब्रेट कर रही हैं। पीपल आर प्लेइंग ड्रम्स, लोग ड्रम बजा रहे हैं, ढोल बजा रहे हैं। Boys and girls are dancing in groups, लड़के और लड़कियां टोलियों में डांस कर रहे हैं। Everyone is celebrating happiness together, सभी मिलकर खुशियां मना रहे हैं। लाइफ स्किल, अर्थक्वेक भूकंप, earthquake also known as quake, tremor और ट्रेम्बलर। जब धरती कांपती है तो इसे क्या कहते हैं? अर्थक्वेक कहते हैं। आर द शेकिंग, अर्थक्वेक हिलना है किसका? Rolling and sudden shock of the surface of the earth. Earth का हिलना, अचानक से रोल करना, ये सब क्या कहलाता है? भूकंप कहते हैं। तो आप इस पिक्चर में देख सकते हैं क्या है ये, भूकंप के कारण यहाँ पर बिल्डिंग्स गिर गई हैं। डियर चिल्ड्रन, प्यारे बच्चों, earthquake is a natural disaster, भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है। There is a heavy loss of life and property due to it. इसके कारण बहुत ही प्रॉपर्टी का लॉस होता है और हमारा जो जीवन है उसका भी लॉस होता है। इट मीन्स बहुत से लोग मारे जाते हैं। We should keep few things in mind when it occurs. जब ये होता है, जब भूकंप आता है तो हमें अपने मस्तिष्क में कुछ बातों को याद रखना चाहिए, जैसे कि get under furniture like beds, tables, desk and hold on to its lower part tightly. हमें किसी भी फर्नीचर जैसे कि बेड, मेज, डेस्क आदि को नीचे से डेस्क आदि के नीचे बैठ जाना चाहिए और इसके नीचे के पार्ट को बहुत ही कसकर पकड़ लेना चाहिए, so that it doesn't slide by shaking, ताकि ये हिलकर कहीं दूर स्लाइड ना हो सके। If you do not see any strong thing, यदि आपको कोई मजबूत चीज़ नहीं दिखाई देती है, then sit on your knees by covering your head, तब अपने सिर को ढककर अपने घुटनों के बल बैठ जाएं। विद अ स्ट्रॉन्ग ऑब्जेक्ट और थिक बुक, किसी भी स्ट्रॉन्ग ऑब्जेक्ट से या फिर किसी मोटी किताब से ढककर बैठें। Stay away from fans, windows, cupboard and heavy object in case of earthquake tremors. Earthquake भूकंप के दौरान किसी भी हैवी ऑब्जेक्ट, अलमारी, विंडो या फिर फैन से दूर रहें। There is a high risk of injury due to falling and breaking the glass. कांच के टूटने से, गिरने से बहुत ही चोट लगने का खतरा रहता है। Use the stairs instead of the lift. Lift की बजाय स्टेयर्स का यूज़ करें। Remember the above points and discuss these with your parents. ऊपर जो पॉइंट्स दिए गए हैं इन्हें याद रखें और अपने पेरेंट्स के साथ इन्हें डिस्कस करें। अब बच्चों आपके लिए एक्टिविटी है, what is disaster management helpline number. आपदा प्रबंधन हेल्पलाइन नंबर कौन सा है? तो बच्चों कौन सा है? 1077। क्वेश्चन 2 है, make a video of the activity given below. नीचे दी गई एक्टिविटी का एक वीडियो बनाइए and share it with your class teacher, और इसे अपने क्लास टीचर के साथ शेयर करिए। तो बच्चे यहाँ देख सकते हैं ड्रॉप, it means आपको यहाँ झुकना है, इस तरीके से झुकेंगे। कवर, अपने आप को इस तरीके से आप कवर करेंगे किसी भी मजबूत चीज़ के नीचे या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट से अपने सिर को ढकेंगे। होल्ड, और पकड़ना कैसे है इस तरीके से बच्चों, आप किसी भी चीज़ के नीचे के पार्ट को टाइटली पकड़ेंगे और इस सब एक्टिविटी को करते हुए आप एक वीडियो बनाएंगे और अपने टीचर के साथ शेयर करेंगे। अब बच्चों क्वेश्चन है, mock drill is practised in your school at regular intervals. Mock drill जो है आपके स्कूल में समय समय पर इसका अभ्यास कराया जाता है। डिस्कस अबाउट इट्स पर्पज, इसके पर्पज के बारे में डिस्कस करिए एंड बेनिफिट्स, और इसके लाभ के बारे में with your parents and teachers, अपने टीचर्स और पेरेंट्स के साथ। Purpose of mock drill, mock drill के पर्पज हैं to raise awareness among people about earthquake, भूकंप के बारे में लोगों के बीच जागरूकता पैदा करना, जागरूक करना। To review the availability and preparedness for rescue and relief operation at the time of disaster, आपदा के समय रिलीफ ऑपरेशंस और लोगों को बचाने की तैयारियों की उपलब्धता को देखना। बेनिफिट्स ऑफ मॉक ड्रिल्स, अब बच्चों यहाँ पर लिखना है आपको मॉक ड्रिल के क्या लाभ हैं। There is less loss of life, इससे कम जीवन का खतरा होता है, एंड प्रॉपर्टी और जनधन की कम हानि होती है, and do not panic during earthquake, और इससे अर्थक्वेक के दौरान घबराते नहीं हैं। संस्कारशाला, the bigger the struggle the more glorious the victory, संघर्ष जितना बड़ा होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। फूड एंड ड्रिंक में आज आप क्या लेंगे? Include jaggery, sesame, peanut and tomato soup in the diet. आप अपनी डाइट में गुड़, पीनट, टमाटो, सीसेम और टमाटर का सूप लेंगे। एक्टिविटी में arrange the pots of plants planted in your courtyard, अपने आंगन में लगे हुए पौधों की देखभाल करेंगे, उन्हें अरेंज करेंगे। गेम में आज आप क्या करेंगे? Play a game of ludo, ludo का खेल खेलेंगे। स्पेशल है to avoid corona and any other disease, corona या फिर किसी अन्य डिसीज से बचने के लिए apply face mask, face mask लगाएं। फॉलो फिजिकल डिस्टेंस, शारीरिक दूरी बनाए रखें। सैनिटाइज हैंड्स, हाथों को सैनिटाइज करें। एंड वॉश फ्रिक्वेंटली, और उन्हें नियमित रूप से धोएं। Daily routine, include following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.